Hello friends, welcome back again to Tech Earning Support YouTube channel, जहां आपको मिलती हैं free airdrops and free earning platforms की जानकारी। सो, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ important free airdrops and updates की। सो, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक tech earning support Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि अगर आप फ्री क्रिप्टो अर्न करना चाहते हैं, फ्री अर्निंग प्लेटफॉर्म्स की जानकारी चाहते हैं, तो आपको सभी जानकारी जो है वो यहाँ पे ही मिलेगी। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए। साथ ही लेटेस्ट क्विक अपडेट्स के लिए आप हमारे tech earning support Telegram channel से ज़रूर जुड़िएगा, क्योंकि जिस भी प्लेटफॉर्म के बारे में हम वीडियो नहीं ला पाते हैं या लेट हो जाते हैं, उसकी आपको यहाँ पे लेटेस्ट ट्रेंडी अपडेट्स जो हैं वो यहाँ पर मिलती रहती हैं। ठीक है गाइस, तो I just hope कि आपने यहाँ पे अभी तक इसको ज्वाइन कर लिया होगा, नोटिफिकेशन ऑन कर लिया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे फर्स्ट फ्री एयरड्रॉप की साइड, जो कि मैं यहाँ पे Taho Wallet की करूँगी। तो मेनली मुझे एक यूज़र ने मुझे टेलीग्राम पे बोला कि इसके बारे में प्रॉपर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ, क्योंकि काफ़ी कन्फ्यूज़न चल रहा था कि किस तरीके से यहाँ पे एक्सपी अर्न करने हैं, किस तरीके से अर्ली एक्सेस में पार्टिसिपेट करना है, या फिर केवल जिन्होंने अर्ली एक्सेस ले लिया उन्हीं मेंबर्स के लिए यहाँ पे एक्सपी अर्निंग अपॉर्चुनिटी है या नहीं। तो वो सब आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ। तो पहले बता देती हूँ, यहाँ पे सबस्कैप का एक वाइट लिस्ट जो है वो ओपन हुई थी, वेट लिस्ट ओपन हुई थी, जिससे कि हम यहाँ पर इनके सबस्कैप जो बीटा वर्जन जो है इसको ज्वाइन कर पाते। ये मैंने आपको दी थी यहाँ पे हमारे tech earning support Telegram channel पर वीडियो में बात नहीं की थी। सो गाइज इसलिए कहती हूँ कि आप इसे ज्वाइन कर लीजिए, सो that कि सारी इन्फॉर्मेशन, सारी update back to back and time on time आपको यहाँ पर मिलती रहे। तो सिंपली आप यहाँ पे आके सर्च करते हैं Taho, तो Taho से रिलेटेड जितनी भी पोस्ट होती हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। साथ ही इसके ए एम ए भी होते हैं जिसे ज्वाइन करना होता है, जिन्हें ज्वाइन करने पर गैलेक्स के टास्क होता है ये ए एम ए ज्वाइन करना, जिसमें कि आपको ओट क्लेम हो जाती है। ठीक है गाइस, तो गैलेक्स के टास्क के बारे में भी आगे बात करती हूँ। ये लेटेस्ट जो भी अपडेट्स होती हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। ये देखिए, इनका बीटा वेटलिस्ट साइन अप आया था, जिसके लिए सिंपली आपको एक फॉर्म भरना था और अपना वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट करना था। उसके बाद जिन भी मेंबर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था उन सबको मेल आया था और साथ ही वो वॉलेट एड्रेस भी था जो आपने वहाँ पर कनेक्ट किया था। जो एड्रेस कनेक्ट किया था और जो बीटा में वेट लिस्ट में जो है सिलेक्ट कर लिए गए थे, उन सबको सेम वॉलेट कनेक्ट करके यहाँ पे बीटा सब्सक्राइब के टास्क को कंप्लीट करना था। लेकिन क्योंकि बहुत से मेंबर्स जो टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं थे वो यहाँ पर इसको ज्वाइन नहीं कर पाए, तो उन्हें उनके लिए भी यहाँ पर एक गुड न्यूज़ आ चुकी है कि यहाँ पर आ गया है सबस्क्राइब बीटा जो है वो सबके लिए ओपन कर दिया गया है। फर्स्ट ऑफ दिसंबर से लेके फोर्टीन ऑफ दिसंबर तक आपने अगर इनकी वेट लिस्ट ज्वाइन भी नहीं करी होगी तब भी आप यहाँ पे इनके सबस्क्राइब में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो सब्सक्राइब है क्या और यहाँ पे किस तरीके से आपको एक्सपी अर्न करने हैं, ये देखिए आपको दिख जाएगा। From now until December 14 anyone will be able to participate in beta. तो सिंपली आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं app dot Taho dot X X Y Z. तो गाइज आप यहाँ पर इनके सो गाइज सिंपल आपके पास कुछ इस तरीके से पेज आता है। सबसे पहले तो ये टास्क को करने से पहले आपके पास में यहाँ पर इनका Taho Wallet ऐप होना चाहिए। ये है इनका Taho Wallet ऐप। चाहे तो आप अपना न्यू क्रिएट कीजिएगा, चाहे आपका जो वॉलेट हो जिसमें कि यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि आपके पास में इंपोर्ट करना चाहते हैं आप, तो चाहे तो आप इसमें इंपोर्ट कर लीजिएगा जिससे एक्टिव रहते हो आप, चाहे सेकेंडरी वॉलेट यूज़ कर लीजिएगा, चाहे इस पर एक न्यू वॉलेट अपना क्रिएट कर लीजिएगा। अगर आपने बीटा इसका ज्वाइन किया था और जो वॉलेट दिया था, वैसे तो आप उसी वॉलेट से करेंगे, बट न्यू यूज़र हैं, अभी तक आपने बीटा ज्वाइन नहीं किया था, फर्स्ट टाइम इससे एक्सपी अर्न कर रहे हैं, तो फिर आप यहाँ पर अपना नया अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं ताहो के ऊपर। तो यहाँ पर आने के बाद में according to your activities and task आपको देखिए यहाँ पे इस तरीके से मिलता है। तो सिंपली मैं यहाँ पर क्लिक करती हूँ। सो गाइज यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक्सपी अर्न करने हैं और एक्सपी अर्न करने के इन्होंने देखिए चार तरीके बता रखे हैं यहाँ पर। फर्स्ट तरीका फ्रैक्स के थ्रू। फ्रैक्स क्या है? तो जब आप इनके डिस्कॉर्ड पर आते हैं तो इन्होंने यहाँ पे क्लियरली आपको बताया हुआ है फ्रैक्स मीन्स ब्रिजिंग। इनका ये app dot Frax dot finance है। यहाँ पे जाके आप जितने ज़्यादा टोकन्स को मतलब ज़्यादा ब्रिजिंग करेंगे, like Arbitrum to Base, Base to Polygon, Polygon to BSC, जितनी ज़्यादा ब्रिजिंग करेंगे उसके थ्रू आपके यहाँ पे एक्सपी ज़्यादा अर्न होंगे। जैसे इन्होंने कह दिया है यहाँ पे, the number of different types of tokens you bridge in the week using Fraxferry, the more of the weekly XP you will receive. तो that is the first method how to earn more XP in one week. कितने वीक आएंगे रीलम के? तो रीलम्स के जो वीक है ना गाइस, यहाँ पे एट वीक्स आएंगे। अभी जो वीक चल रहा है ना, फाइव वीक्स ऑलरेडी एंड हो चुके हैं। अपडेट आपको Tech Earning Support Telegram channel पर मिलती रही थी, बट ज़्यादातर लोग एक्सपी इंक्रीज नहीं कर पा रहे थे। सो that I am just इस वीडियो में बात कर रही हूँ कि किस तरीके से टोटल करना है। तो हर वीक के अंदर अलग अलग प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करके आप एक्सपी को अर्न कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रैक्स पे ट्रांजिट ब्रिजिंग करके आप यहाँ पे जो है एक्सपी को अर्न कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे twelve zero eight members I think ऐसे हैं जो इसको यूज़ कर रहे हैं एक्टिवली और एक्सपी को अर्न कर रहे हैं। नेक्स्ट जो उन्होंने बोला है कि ताहो के खुद के वॉलेट में बेस के नेटवर्क पे ट्रांजिशन करके, स्वैपिंग करके, और एक, एक और नेटवर्क है आर्बिट्रम, आर्बिट्रम के नेटवर्क पे यहाँ पे स्वैपिंग करके, आर्बिट्रम के नेटवर्क पे स्वैपिंग करनी है आपको और बेस के नेटवर्क पे, इसके थ्रू भी आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, एक्सपी इंक्रीज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका गिटकॉइन पासपोर्ट का स्कोर। जितना ज़्यादा आप गिटकॉइन पास जो वॉलेट कनेक्ट करेंगे उसमें जितना ज़्यादा गिटकॉइन पासपोर्ट स्कोर रहेगा उतने ज़्यादा एक्सपी आपको पर वीक यहाँ पर मिलेंगे और हर वीक जितने बढ़ाते जाएंगे उतने ज़्यादा एक्सपी बढ़ते जाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे साइबर कनेक्ट। साइबर कनेक्ट के ऊपर जितना स्कोर रहेगा आपका उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पर एक्सपी इंक्रीज होते रहते हैं। और लास्ट है आपका यहाँ पे गैलेक्स। गैलेक्स के ऊपर आपको टास्क कंप्लीट करने हैं, उसके बेसिस पर भी यहाँ पे जितना आप एक्टिव रहेंगे, ए एम ए ज्वाइन करेंगे, इनके रोल्स क्लेम करेंगे, टास्क कंप्लीट करेंगे, उतने ज़्यादा जो है वो आपको यहाँ पर एक्सपी मिलते हैं। तो देखिए अब आपने Taho Wallet भी बना लिया अपना। Taho Wallet के ऊपर एक ट्रांजेक्शन कर लीजिए, मान के चलिए आर्बिट्रम या बेस नेटवर्क पे मैं ट्रांजेक्शन कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको testnet के ऊपर स्टेकिंग करना बताती हूँ और एक्सपी बताती हूँ आपको। तो मैंने यहाँ पे नेटवर्क चूज़ कर लेना है आर्बिट्रम। सिंपली यहाँ पे आर्बिट्रम के नेटवर्क पे आके पहले स्वैपिंग कंप्लीट कर लीजिएगा। यहाँ पे स्वैप का फीचर आपको मिल जाएगा, यहाँ से आप टोकन सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे सेकंड टोकन जो सिलेक्ट करना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट कर लेना है एंड सिंपली आप छोटा सा स्वैप कर लीजिएगा यहाँ पे। ऐसे ही आपका स्वैप यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको आइकन दिखेंगे, जैसे ये आर्बिट्रम है, ये यहाँ पे गिटकॉइन, प्रैक्स, ये सब जगह अलग अलग आइकन्स होते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ, सिंपली क्लिक करके ओपन करके इस तरीके से हमारे पास खुला। ये आर्बिट्रम रीलम है, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास अभी आ, कोई भी एक्सपी नहीं है क्योंकि इसके ऊपर मैंने स्वैपिंग नहीं करी है मेन नेट के ऊपर। तो मैंने आपको क्या है, जैसे ही आर्बिट्रम रीलम ओपन करेंगे उससे पहले आपको स्वैपिंग कंप्लीट करनी है। हर वीक होगा, अभी यहाँ पे सिक्स वीक चल रहा है, देखिए आपको वीक्स की यहाँ पे अपडेट मिल जाएगी। थर्टी नवंबर टू सिक्स दिसंबर तक ये आपका सिक्स वीक चल रहा है और टोटल एट वीक्स आएंगे इसके अंदर। तो अभी भी लेट नहीं हुआ है, आप एक्टिव हो सकते हैं और एक्सपी अर्न कर सकते हैं। बाकी इन्होंने बिल्कुल कहा हुआ है कि आर्बिट्रम रीलम्स मतलब एक्सपी के लिए आपको ये यहाँ पे ये फ्लूडिटी डॉट मनी जो है इसके ऊपर जाके आपको स्वैपिंग करनी है, अर्निंग स्टार्ट करनी है। The more rewards you earn using Fluidity in a week. पूरी गाइड आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे, ये गाइड का ऑप्शन आपके पास हो जाएगा। How to earn the reward ये इन्होंने बताया हुआ है। और I think जितना डॉलर आप यहाँ पे डिपॉजिट करते हैं उतना ज़्यादा आपको एफ यू एस डी मिलते हैं और इसको आपको ऐड करना होता है मेटामास्क के अंदर। ट्यूटोरियल आपको यहाँ पे मिल जाता है, सिंपली आप क्लिक करते हैं how to use, ये आपका ऐप रहेगा। वॉलेट को कनेक्ट करना है, कनेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे इथेरियम के नेटवर्क पे यू एस डी सी जो है डिपॉजिट करना होता है। वन USDC deposit करेंगे तो आपको वन एफ यू एस वाला जो टोकन है वो मिलेगा। और जब आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी उसके आप ये F U S D C को जो है वो अपने मेटामास्क में ऐड कर सकते हैं। पूरा दे रखा है इन्होंने। एंड सेम फ्लूडिटी के टास्क जो होंगे, अब आपको क्या करना है, Taho के वॉलेट में टेस्टनेट नेटवर्क पे आ जाना है आपको इथेरियम सेपोलिया पे। तो वहाँ पे आने के बाद में मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पे इथेरियम सेपोलिया के नेटवर्क पे आप जब आप आएंगे तब आपको यहाँ पे एक स्टेक वाला सेक्शन दिखेगा, यहाँ पर आना है आपको। यहाँ पे three thousand Taho testnet tokens मिलते हैं जिसको आपको स्टेक करना होता है हर वीक। जैसे वन वीक आपने स्टेक कर दिया, उसके बाद नेक्स्ट थर्सडे, हर थर्सडे आपको इन्हें क्या करना होता है, नया रीलम स्टार्ट होता है तो इनको यहाँ से अनस्टेक करके और यहाँ पर स्टेक करना होता है। जैसे कि अब वीक सिक्स आ चुका है, वीक फाइव में मैंने इन्हें किया था तो मेरे पास thirty six point ninety eight X P आ गए क्योंकि मैंने इन्हें स्टेक किया था। तो स्टेक करके भी रीलम बन रहे हैं। फर्स्ट फ्लूडिटी पर ट्रांजेक्शन करके, सेकंड यहाँ पे स्टेक करके, जो कि ऑलरेडी टेस्टनेट पर है विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट। तो मैं अभी इनको स्टेक करती हूँ। ठीक है गाइज, तो हर वीक आपको हटाना होता है बट ऑन थर्सडे, क्योंकि अब ये वाला वीक जो है वीक फाइव में मैंने इसको पार्टिसिपेट किया था, तो वीक और अब वीक सिक्स आ चुका है, तो हर वीक सिक्स एक्टिव होते ही, न्यू वीक आते ही हर थर्सडे के थर्सडे से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जितने आपने एक वीक में एक्सपी अर्न किए हैं उनको क्लेम कर सकते हैं। अनस्टेक करने के बाद अगेन ये बोल रहा है गो टू रीलम, और हमें यहाँ पे न्यू वीक पे आकर इसको क्या करना है, स्टेक कर देना है। सो गाइज मैंने यहाँ पे अपने स्टेक किए गए इनको भी जो है अनस्टेक कर लिया। अब मैं इस वीक के लिए इन्हें स्टेक कर दूँगी। Now now stake to join realm आ गया है मेरे पास, तो यो मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, तो मैं अभी स्टेक कर देती हूँ। तो यही है बस कि हर वीक आके जब भी वीक एंड हो ऑन थर्सडे आपको स्टेक करना होता है, मतलब पहले वाले को अनस्टेक करके स्टेक करना होता है। इसमें ये टेस्टनेट पर मिलते हैं आपको Taho. जब आप इस वीक के लिए स्टेक कर देते हैं तब आपके पास आ जाता है कि अब यहाँ पर आप क्वेस्ट को कंप्लीट कीजिए और एक्सपी अर्न कीजिए। तो क्वेस्ट आपको कहाँ मिलेंगे, क्वेस्ट वाले पेज पे मिलेंगे। यहाँ पे दो क्वेस्ट दिख रहे हैं जो मैंने आपको कहा आर्बिट्रम के नेटवर्क को यूज़ करते हुए आपको इंट्रैक्शन करनी है मोर एक्सपी अर्न करने के लिए। डिफरेंट डिफरेंट यूनिक कॉन्ट्रैक्ट्स बनाने हैं आपको आर्बिट्रम के नेटवर्क्स पे in this week to get more XP. And next मैंने F U S D C का बताया, उस ऐप पे जाके अगर आप एक यू एस डी सी या फिर कोई भी स्टेबल कॉइन डिपॉजिट करते हैं उसके बदले में आपको एफ यू एस डी मिलता है और उस एफ यू एस डी को आप किसी और प्लेटफॉर्म पे जाके लाइक सुशी, मैं लिंक दे दूंगी आपको पूरे ट्यूटोरियल का, उन्होंने दे रखे हैं वहाँ पे कौन कौन से डेप्स को यूज़ करके आप उसको लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हो ना विद अनदर ऐप, पुल में पार्टिसिपेट करते हो तो उससे आपके एक्सपी अर्न होंगे। दैट्स इट. ठीक है गाइस, तो तीन तरीके से हो गया। अब सिक्स दिसंबर को मैं इसको अनस्टेक करूँगी। ये लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए उन्होंने बता रखा है, जो एफ यू एस डी मिलेंगे आप उसके बदले में इनमें से किसी में भी जाके लिक्विडिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो पूरी डिटेल आपको दे दूंगी, इसमें से देख के आप आराम से कर लीजिएगा। तो गाइस ये आर्बिट्रम के बारे में, रीलम के बारे में बताया। अब मैं यहाँ पे फ्रैक्स के बारे में बताती हूँ, फ्रैक्स रीलम के क्वेस्ट आपको कैसे कंप्लीट करने हैं। ठीक है गाइस, तो स्टेक तो अपना वही रहता है, स्टेक तो आपको एक बार ही करना है, चाहे आप किसी भी रीलम पे कर दीजिए, बट यहाँ पे जो टास्क है ना वो अलग-अलग रहते हैं। ठीक है, और टास्क के अकॉर्डिंग आपको रिवॉर्ड मिलता है। जैसे यहाँ पे फ्रैक्स के टास्क रहेंगे, यहाँ पे फ्रैक्स के टास्क रहेंगे, claim bribes on vote market, bridge token using Frax ferry. तो करना क्या है, देखिए फ्रैक्स फेरी को यूज़ करते हुए आपको यहाँ पे ब्रिजिंग करनी है ज़्यादा से ज़्यादा, उसके एक्सपी मिलेंगे और यहाँ पे क्लेम मिलेगा। तो इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। वैसे तो फ्रैक्स वाले का यहाँ पे ये दे रखा है इन्होंने, फ्रैक्स फेरी, ये इनका डैप है। ब्रिज एनी टोकन इस वाले डैप ऐप पे करना है आपको। डैप पे करने के बाद में higher the number of different type of token you bridge in this week using this Frax Ferry, the more of the weekly XP you will earn. So this is the next uh, third tarika how to earn XP more. Just bridge. और अलग अलग नेटवर्क्स को, अलग अलग टोकन्स को सेलेक्ट करते हुए आपको ये काम करना है ब्रिजिंग। तो जैसे हमने यहाँ पे मान के चलिए BNB रखा और यहाँ पे कोई और नेटवर्क रखा और यहाँ पे आपका टोकन दूसरा आ गया। ठीक है, वॉलेट आपको कनेक्ट कर लेना है, तो बस इसके थ्रू है। ठीक है गाइस, तो ये करना है हम लोगों को। तो बस ये है कि स्टेकिंग आप एक बार कर दीजिए किसी भी रीलम पे, एक किसी भी रीलम पे, उसके बाद में आपको बस अलग अलग रीलम्स पे, जैसे फ्रैक्स रीलम बताया बता दिया, उसके क्वेस्ट टास्क अलग है, मेन नेट पे वो आपको करने हैं। इसके बाद आर्बिट्रम के रीलम के अलग टास्क हैं क्वेस्ट के, वो मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे बाकी Taho Wallet में बेस नेटवर्क को सिलेक्ट करते हुए स्वैपिंग करना, गिटकॉइन पासपोर्ट का स्कोर बढ़ाना, साइबर कनेक्ट जो है उसका स्कोर हो गया, एक हो गया आपका यहाँ पे गिल्ड, गिल्ड के ऊपर आके नेट सारे के सारे आपके जो ये रोल्स हैं वो ले लेना, क्योंकि गिटकॉइन पासपोर्ट का वेरीफाइड होगा, स्कोर अच्छा होगा तो आपका ये हो जाएंगे सारे और आपको यहाँ पे रोल मिल जाएंगे अगर आप यहाँ पे आर्बिट्रम, पॉलीगॉन और इथेरियम पे एक्टिव ऑन चेन काम कर रहे हो छः महीने से ज़्यादा पे। ठीक है, नेक्स्ट इनका गैलेक्स के टास्क पे आ जाती हूँ। यहाँ पे गैलेक्स के तो मेनली जो टास्क आते हैं वो ए एम ए के ऊपर आते हैं।
मोस्टली टास्क एंड भी हो गए हैं। देखिए ये सारे ए एम ए के थे, ठीक है। अब जो यहाँ पे ये सारे कम्युनिटी कॉल्स ही हैं, मतलब ए एम ए पे आपको इनको पार्टिसिपेट करना है, वो एंड हो गए हैं। बाकी ये join the Galax realm in Taho subscape, ये वाला ये आपका गैलेक्स का टास्क है। सो गाइस मोस्टली ये सब एंड ही हो चुके हैं, तो आप इन्हें छोड़ दीजिएगा, बस इतना ही कर लीजिएगा आप। बाकी मैं आप डिस्कॉर्ड पे आइएगा, अनाउंसमेंट के अंदर ये वाली पोस्ट का लिंक दूंगी जो आपको सारे के सारे सब कुछ क्राइटेरिया बता देगा। नेक्स्ट मैं बात कर लेती हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट अपडेट गाइज मैं आपको यहाँ पे मिंट फन की साइड से जो बता रही हूँ, जिसका सीज़न वन हम सबने यहाँ पे ज्वाइन किया था मिंट फन का, जहाँ पे हमने इसके पास को कलेक्ट किया था और सीज़न वन में पार्टिसिपेट किया था। तो गाइज़ यहाँ पर फाइनल एक और कलेक्शन जो है वो बेस नेटवर्क पे आया है। आप अपने वायर को कनेक्ट करके चेकआउट कीजिएगा कि अगर आपको यहाँ पे कलेक्ट करने के लिए आ रहा है तो अपने मेटामास्क वॉलेट में आपको बेस का नेटवर्क जो है वो सिलेक्ट करके रखना है यहाँ पर। और बेस का नेटवर्क सिलेक्ट करने के बाद में सिंपली आपको यहाँ पे कलेक्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। If you are eligible, fees आपकी इतनी जाएगी एंड सिंपली आपको इसे कलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट अपडेट गाइस यहाँ पे माई शेल की आपके साथ शेयर कर रही हूँ। माई शेल का सीज़न फोर जो है वो यहाँ पे लाइव हो चुका है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा। बाकी सीज़न थ्री जिन मेंबर्स ने किए थे, देखिए टास्क बिल्कुल सेम है जो आपके करने हैं वो आप यहाँ पे कर लीजिएगा। आप सीज़न फोर के पॉइंट्स आपको यहाँ पे शो होंगे। सीज़न थ्री में जितने भी पॉइंट्स आपने अर्न किए तो आपका इस टास्क कंप्लीट कर लीजिएगा। बहुत ही इजी टास्क है और फिर भी अगर कोई Query रहती है तो ग्रुप में आके बताइएगा, मैं आपको वहाँ समझा दूंगी। फिर उसके बाद जो आपने वीक थ्री में पार्टिसिपेट, सीज़न थ्री में पार्टिसिपेट किया था, उसके लिए आप रिअवॉर्ड सेक्शन में आएंगे। यहाँ पे रिअवॉर्ड रिडेम्पशन के सेक्शन पे आएंगे तो आपका यहाँ पे आपको एक्सचेंज शेल पॉइंट्स पे जब आप आएंगे तो आपको दिखा देगा कि सीज़न थ्री में आपने कितने पॉइंट्स अर्न किए और सीज़न थ्री में आपने जो पॉइंट्स अर्न किए हैं आप उनको जो है शेल कॉइन में चेंज कर सकते हैं। तो एक्सचेंज नाउ के सेक्शन पे मैंने क्लिक किया। सीज़न थ्री के मेरे पास में वन एटी कॉइन्स इन्होंने यहाँ पर काउंट किए, तो शेल पॉइंट्स टू वन फाइव के अकॉर्डिंग मुझे फाइव कॉइन्स इन्होंने दिए। सॉरी ओ गाइस थर्टी सिक्स पॉइंट्स का यहाँ पे वन शेल पॉइंट्स दे रहे हैं, इसलिए इन्होंने यहाँ पे इस तरीके से किया है। तो मैं मैक्सिमम कर लिया, वन एटी पे क्लिक किया तो मुझे मेरे शेल कॉइन्स यहाँ पर मिल जाएंगे। बाकी रिवॉर्ड सेक्शन में यहाँ पे आपको माई शेल कॉइन्स के सेक्शन पे आपको आपके पॉइंट्स दिख जाएंगे। ये सीज़न फोर में एंटर करने के लिए आपको मिल गया, आप इसको क्लेम कर लीजिएगा। बाकी तो बस इसी तरीके से हर एक सीज़न में पार्टिसिपेट करके यहाँ पे माई शेल कॉइन आपको इकट्ठे करने हैं, क्योंकि इनकी वर्थ क्या होगी ये हमें नहीं पता, बट यहाँ पे फंडिंग अच्छी है, प्रोजेक्ट अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, तो वर्क करते रहिए। चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में new free airdrops and updates के साथ। I just hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।